नमो नमः छात्रों, मैं निधि श्रीवास्तव आपके सामने संस्कृत इस कक्षा में आपका स्वागत करती हूँ। छात्रों, पूर्व कक्षा में मैंने आपको संस्कृत क्लास 9 प्रथमा पाठा के प्रथम भाग को पढ़ाया था या अध्ययन कराया था। आज हम उसी प्रथमा पाठा भारती वसंत गीति के द्वितीय भाग का अध्ययन करेंगे। छात्रों, आपको यहाँ मैंने पूर्व कक्षा में बता ही चुकी हूँ कि भारती वसंत गीति अर्थात हे सरस्वती देवी या हे वीणावादिनी, वसंत ऋतु में कोई नया गायन करो। ठीक है, तो इसी के बारे में आगे क्या क्या अध्ययन करना है, आगे क्या क्या चर्चा हो रही है इस पाठ में, उसके बारे में इसके दूसरे भाग में हम आपके सामने चर्चा करते हैं। तो आइए छात्रों देखते हैं Sanskrit class 9 चैप्टर 1 भारती वसंत गीति का द्वितीय भाग। ठीक है छात्रों, तो आइए देखते हैं। इस पाठ में हम आपको Hindi भाषा में अर्थ, अन्वय, शब्दार्थ, संधि विच्छेद, व्याकरण और प्रश्नोत्तर पर प्रकाश डालेंगे छात्रों। तो आइए हम श्लोक नंबर 2 पढ़ते हैं। आप ध्यान से देखिएगा और पेंसिल हाथ में पकड़ लीजिए और जो भी कठिन मुश्किलात है उसको आप लोग अंडरलाइन कीजिएगा। ठीक है छात्रों, तो आइए देखते हैं दूसरा श्लोक, श्लोक नंबर 2। मधुर मंजरी पिंजरी भूतमालाः वसंते लसंती सरसाः रसालाः कलापाः ललित कोकिलाः काकली नाम निनादय नवीनामय वीणा वादय। समझ में आया छात्रों, इसका प्रोनाउंसिएशन कैसे करना है आपको? ठीक है, तो आगे हम इस श्लोक के अन्वय की ओर चलते हैं। आप छोटी कक्षाओं में अन्वय का मतलब जान गए हैं, फिर भी मैं आपको पिछली कक्षा में भी बताया था और अभी फिर से बता रही हूँ कि अन्वय का अर्थ होता है कर्ता, कर्म और क्रिया को उनके विशेषण और अन्य विभक्तियों के साथ एक साथ नियोजन करना। तो आइए दूसरे श्लोक के अन्वय को हम देखते हैं ध्यान से। इह वसंते मधुर मंजरी पिंजरी भूतमालाः सरसाहा रसालाहा लसंती ललित कोकिला काकली नाम कलापाहा लसंती। सब आपको छात्रों यहाँ समझ में आ गया कि कैसे इसका अन्वय करना है। ठीक है, तो आप इसके शब्दार्थ आप अच्छी तरह से जानते ही हैं। शब्दार्थ को आपको ध्यान दिलाती हूँ यहाँ पर। देखिए आप श्लोक को एक एक शब्दों का अर्थ अच्छी तरह से देखिएगा। मधुर यानी मीठे, मंजरी, मंजरी यानी आम की जो बौर होती है छात्रों उसको मंजरी कहते हैं। पिंजरी भूत माला, पिंजरी यानी पीले रंग के आम के वृक्ष में जो बौर आती है वो पीले रंग की होती है, तो पीले वर्ण से युक्त भूतमाला, माला यानी पंक्ति, तो पीले रंगों से लदी हुई या युक्त, भूत यानी युक्त पंक्ति। ठीक है छात्रों। सरसाहा यानी सरस, रस वाला, रसपूर्ण। रसालाहा यानी आम को हम रसाला कहते हैं। क्यों छात्रों यहाँ पे? क्योंकि रसाला जो है वो रस से भरा हुआ, तो आम क्या होता है छात्रों? रस से भरा हुआ, तो इसलिए क्या कह रहा है, रसाला को आम नाम दिया है। आम का पर्यायवाची क्या है? रसालाहा। लसंती यानी सुशोभित हो रही है। इह यानी यहाँ, सरसाहा यानी रसपूर्ण। तो छात्रों आपको यहाँ पर अच्छी तरह से इस श्लोक के शब्दार्थ पता चल गए हैं। तो आइए हम श्लोक का अर्थ देख लेते हैं। अर्थ हमेशा अन्वय के ऊपर आधारित होता है। Hindi अर्थ जो होता है वो अन्वय के ऊपर आधारित होता है। तो छात्रों आए देखिए, ई वसंते मधुर मंजरी पिंजरी भूत मालाहा। ई यानी इस, वसंते यानी वसंत ऋतु में, मधुर मंजरी यानी मीठी मंजरियां या अच्छी मधुर मंजरी। मंजरी यानी आपको बताया मैंने बौर, आम के जो पीले पीले फूल होते हैं उसको बौर को मंजरी कहते हैं। पिंजरी भूत मालाहा यानी मधुर मंजरियां जो हैं वो पीली हो गई हैं। ठीक है, आइए छात्रों इसके बाद हम आगे देखते हैं। सरसाहा रसालाहा लसंती, और क्या हो रहे हैं? वसंत ऋतु में मधुर मंजरियों से पीली हो गई। सरस यानी रस वाली, रसाला यानी आम के पेड़ों की, मालाहा लसंती यानी सुशोभित हो रही है। तो छात्रों यहाँ पे क्या बोल रहा है, इस वसंत ऋतु में मधुर मंजरियां जो हैं वो पीली हो गई हैं, मतलब आम के बौर जो है वो पीले हो गए हैं, पक चुके हैं, और सरस आम के पेड़ों की माला जो है वो इस वसंत ऋतु में सुशोभित हो रही है। सुशोभित होना यानी अच्छी लग रही है, आंखों को मन को अच्छा लगना सुशोभित होना कहलाता है। ठीक है छात्रों, आगे देखिए, ललित कोकिला काकली नाम कलापा। ललित यानी सुंदर, कोकिला यानी कोयल, काकली नाम यानी कोयल की आवाज या कोयल की कूक को काकली नाम कहते हैं। ठीक है, कलापाहा लसंती यानी सुनाई दे रही है। ठीक है, तो छात्रों यहाँ पर क्या हुआ, वो क्या कह रही है कि सुंदर कूक वाली कोयलों के समूह भी क्या हो रहे, काकली नामा यानी समूह भी कलापाहा यानी सुशोभित हो रहे हैं या सुंदर लग रहे हैं, लसंती सुंदर। तो वो क्या कह रहे हैं छात्रों कि सुंदर कूक वाली कोयलों का समूह भी सुंदर लग रहा है। तो नवीन नाम है वीणा वादिनी, वो आगे फिर वही कह रहे हैं कि हे वीणा की देवी सरस्वती नवीन वीणा को बजाओ। तो आइए छात्रों आप इसका अर्थ हूबहू देख लीजिए कि इस वसंत ऋतु में मधुर मंजरियों से पीली हो गई, सरस आम के पेड़ों की माला सुशोभित हो रही है, सुंदर कूक वाली कोयलों के समूह भी सुंदर लग रहे हैं। हे वीणा की देवी सरस्वती नवीन वीणा को बजाओ। यहाँ तक आपको छात्रों समझ में आ गया होगा पूरा श्लोक का अर्थ और श्लोक और अन्वय सब अच्छी तरह से। तो आगे देखिए श्लोक में क्या संधि दी गई है उसके बारे में हम पढ़ते हैं। लसंती ही, लसंती प्लस इह, सरसाहा रसालाहा, सरसाहा प्लस रसालाहा। मैंने आपको पिछली कक्षा में भी बता दिया है कि संधि विस्तार से हम संधि के चैप्टर में पढ़ेंगे। अभी यहाँ पर जो हमारे श्लोक में गद्यांश या पद्यांश में जो भी संधियां आई हैं उसी के बारे में हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो आइए छात्रों, इसके बाद हम इस श्लोक के व्याकरण यानी भाषिक कार्यम की ओर आपका ध्यान आकर्षित करते हैं। यहाँ क्या क्या क्रिया और विशेष विशेषण है वो क्या क्या है उसके बारे में आपको बताते हैं। देखिए छात्रों, ध्यान से देखिएगा और पेंसिल से टिक कीजिए कि कहाँ विशेष है कहाँ विशेषण है। इह वसंते मधुर मंजरी पिंजरी भूत मालाः सरसाः रसालाः। सरसाः रसालाः, रसाला आम को कहा गया, आपको मालूम है, इसलिए ये आम क्या है? नाउन है, इसलिए ये क्या हो गया छात्रों? विशेष्य हो गया। और नाउन विशेष्य होता है और साथ साथ क्या होता है? पर्सन होता है, यानी कर्तृपद होता है। ठीक है, पिछली कक्षा में ही आपको सब बता दिया मैंने छात्रों, यहाँ पर भी फिर से बता रही हूँ कि नाउन जो होगा वही आपका विशेष्य, और अगर वो कोई क्रिया को कर रहा है तो वो कर्ता पद, कर्तृपद यानी पर्सन भी कहलाएगा। ठीक है, और इसके साथ साथ लसंती जो है वो क्रियापद है छात्रों। यहाँ तक समझ में आया? तो आगे बढ़िए, देखिए ललित कोकिला काकली नाम कलापाहा। फिर यहाँ पर काकली नाम यानी कोयलों के समूह, कूक वाली कोयलों के समूह, कलापाहा ये कर्तृपद है क्योंकि आवाज कर रहे हैं। लसंती क्रियापद है क्योंकि ये सुशोभित हो रही है। ठीक है छात्रों, तो आपको कोकिला काकली नाम कलापाहा कर्तृपद है और लसंती क्रियापद है, ये इसका भाषिक कार्य है। ठीक है छात्रों, तो आइए अब हम पर्याय पदानी यानी सिनोनिम्स वर्ड इस श्लोक के अंदर क्या दिया गया उसके बारे में पढ़ते हैं। देखिए छात्रों, मंजरी आम्र कुसुमम, पिंजरी भूतमाला, पिंजरी भूतमाला यानी पीत पंक्तिया, ये इसका सिनोनिम्स वर्ड है। लसंती शोभन्ते, इह अत्र, सरसाः रसपूर्णाः, रसालाः आम्राः, कलापाः समूहा, काकली कोकिला नाम ध्वनि। अभी विपर्यय पद देख लीजिए छात्रों, विपर्यय पद यानी एंटोनिम, सरसाहा का निरसाहा। आइए छात्रों, ये श्लोक आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, तो हम देखते हैं इस श्लोक पर आधारित प्रश्नों को। पूर्व कक्षा में भी मैंने आपको बताया कि आपको प्रश्न हमेशा गद्यांश और पद्यांश पर तीन टाइप से पूछे जाएंगे। पहला एक पदे, दूसरा पूर्ण वाक्य और तीसरा निर्देशानुसार। तो आइए चलते हैं एक पदेन उत्तर की ओर। पहला क्वेश्चन देखिए, सरसाहा रसालाहा कदा लसंती, यानी सरस रसाला आम के वृक्ष कब सुशोभित होते हैं? वसंत ऋतु में। तो क्या हुआ उत्तर छात्रों? वसंते। दूसरा क्वेश्चन देखिए, सरसाहा के लसंती यानी सरस कौन होते हैं? रसालाहा। रसाला कौन? आम। ठीक है, तो छात्रों यहाँ उत्तर हुआ रसालाहा। दूसरा पूर्ण वाक्य उत्तर, केशाम कलापाहा लसंती, केशाम यानी कौन, किसके समूह, कलापाः यानी आवाज, लसंती यानी सुशोभित होते हैं। तो किसकी आवाज सुशोभित हो रही है छात्रों? यहाँ पर ललित कोकिला नाम काकली नाम कलापाः लसंती, यानी कोयलों के समूह जो हैं उनकी आवाजें जो है वो सुशोभित हो रही हैं। ठीक है छात्रों, यहाँ तक समझ में आ गया आपको? तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निर्देशानुसारम पहला है, अस्मिन् श्लोके आम्राणि इत्यर्थे किम पदम प्रयुक्तम। इस श्लोक में आम इस ऐसा सेम अर्थ किस पद के लिए प्रयोग किया गया है? तो यहाँ पर क्या है? रसालाहा। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन देखिए, रसालाहा इत्यस्य क्रियापदम किम अस्ति। रसाला इस शब्द का क्रिया क्या है? लसंती। तो लसंती ये इसी क्रियापदम अस्ति। तो छात्रों आपको ये श्लोक अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, आपने ध्यान से सुना, उस पर सारी चीजें आपने ध्यान से नोट की होगी और प्रश्नों को भी ध्यान से समझा होगा। तो आइए छात्रों, आज आपने क्या क्या पढ़ा? आज आपने श्लोक नंबर 2 में वसंत ऋतु में क्या होता है, आम की बौर पक जाती है और उसमें मीठे सरस आम के फल लगने लगते हैं और कोयलों के समूह बहुत सुंदर आवाज करते हुए क्या करते हैं, सुशोभित होते हैं उन पेड़ों पर, अच्छे लगते हैं मन को। उसके बारे में आपने यहाँ पर अध्ययन किया है। तो आपको छात्रों ये द्वितीय भाग आपका यहीं पर समाप्त होता है। आइए आपको आगे की जानकारी के लिए तीसरे भाग में जाना होगा और अगर आपको इस श्लोक से कोई भी डाउट है तो आप हमारे ऐप में क्वेरी में जाकर आप डाउट पूछ सकते हैं। हम आपका जवाब क्वेरी को जल्द से जल्द सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। नमो नमः।